Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन के बारे में। ये आपका यूनिट नंबर फोर्थ के अंदर आता है, इंटरनेशनल बिजनेस के अंदर। तो ये जो टॉपिक है आपका ये बहुत वाइड है और साथ में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। तो इसके अंदर आपका यहाँ पे EU आता है, European Union, NAFTA, ASEAN, SAARC, BRICS, level of integration. तो इन सभी को अब हम डिटेल में स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपका आता है रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन। अब रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन क्या होता है, तो अगर हम इसकी बेसिक हम डेफिनेशन बात करें तो वो ये बात की जाती है कि एक टाइप का एग्रीमेंट होता है जिसके अंदर डिफरेंट कंट्रीज साथ में एक दूसरे के साथ में जुड़ती है। इससे क्या होता है, जब वो कंट्रीज साथ में एक एग्रीमेंट को साइन करती है तो जितना भी वो टैरिफ होता है या फिर नॉन टैरिफ जितने भी बैरियर्स होते हैं वो या तो ख़त्म हो जाते हैं या बिल्कुल रिड्यूस हो जाते हैं। इससे क्या होता है, ये एक फ्री फ्लो ऑफ गुड्स और सर्विसेज को यहाँ पे देखने को मिलता है और फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जो होता है ना बिटवीन कंट्रीज़, उन जो जिन भी कंट्रीज़ ने उस एग्रीमेंट को साइन किया है तो उन कंट्रीज़ के बीच में यहाँ पे गुड्स और सर्विसेज का जो ट्रेड है वो बहुत ही अच्छे से यहाँ पे देखने को मिलता है। An agreement between groups of country in a geographic region to reduce and ultimately remove tariff and non-tariff barriers to the free flow of goods, services and factor of production between each other. The following are example of regional economic integration. अब यहाँ पे नीचे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन के, जिसके अंदर आपके यहाँ पे आता है NAFTA, North American Free Trade Agreement, EU, European Union, APEC, Asian Pacific Economic Cooperation Forum, ASEAN Association of South East Asian Nation, SAARC, South Asian Association for Regional Cooperation, BRICS, Brazil, Russia, India, China and South Africa. तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स होते हैं आपके रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन के। तो ये जो एग्जाम्पल्स यहाँ पे हमने नीचे बात की है, यहाँ पे आज की वीडियो में हम इनके बारे में देखेंगे, बट इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो मैं यहाँ पे लेकर आऊँगी। अब इसके अंदर आता है आपका level of regional economic integration. अब इसके कितने लेवल होते हैं, तो सबसे पहला लेवल आता है आपका फ्री ट्रेड। अब फ्री ट्रेड के अंदर क्या होता है, जैसे कि नाम से ही समझ आ रहा है कि जो भी ट्रेड हो रहा है ना वो फ्रीली हो पा रहा है। जिन भी कंट्रीज़ ने वहाँ पे उस एग्रीमेंट को साइन किया है तो उनके बीच का जो ट्रेड है ना वो बहुत ही ईजीली हो पा रहा है, फ्रीली हो पा रहा है। रिमूव टैरिफ अमंगस मेंबर, तो इसके अंदर ये देखा जाता है कि जितने भी मेंबर्स हैं, जितनी भी मेंबर्स कंट्री है जिन्होंने वो उस एग्रीमेंट को साइन किया है, तो उन सभी के लिए जो टैरिफ्स हैं उनको वहाँ पे रिमूव कर दिया जाता है। Member have own trade policies towards other. अब इसके अंदर जो मेंबर कंट्री है ना, अब उनकी भी कुछ ट्रेड पॉलिसीज़ होती है, तो वहाँ पे उन चीज़ों को देखा जाएगा। इसके बाद में आपका सेकंड आता है कस्टम्स यूनियन। अब कस्टम यूनियन जो है ना, ये थोड़ा एक्सटेंशन होता है आपका एफटीए का।
अब एफ टी ए इसका एक्सटेंशन मतलब इसके साथ में आप एड ऑन कर दोगे यहाँ पे common trade policy towards other, इनके लिए मतलब एक कॉमन ट्रेड पॉलिसी यहाँ पे बनाई जाएगी, मतलब एक ऐसी पॉलिसी बनाई जाएगी जो सभी कंट्रीज़, जो मेंबर कंट्रीज़ हैं उनको माननी पड़ेगी। तो यहाँ पे आपका जो कस्टम यूनियन है ना, वहाँ पे आपका F T A plus common trade policy, ये दोनों यहाँ पे इंक्लूड होता है। इसके बाद में आपका थर्ड आता है कॉमन मार्केट। कॉमन मार्केट के अंदर आता सी यू, इसके अंदर आता है आपका मतलब कस्टम यूनियन। कस्टम यूनियन मतलब एफ ए टी ए और प्लस आपका common trade policy plus movement of labour और कैपिटल। इसका मतलब है कि अगर किसी कंट्री से अगर कहीं दूसरी कंट्री में कोई दूसरे आपका मेंबर कंट्री है, वहाँ पे अगर लेबर की या कैपिटल की ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पे कोई भी कंट्री का पर्सन जो है वो दूसरी कंट्री में जाके काम कर सकता है। तो ये आता है आपका सी एम के अंदर। इसके बाद में आता है आपका इकोनॉमिक यूनियन EU. इसके अंदर आता है आपका C M, common market plus monetary and fiscal policy between member countries are harmonised. Common currency is use such as with the European Union euro. अब इसके अंदर ये बात बोली जाती है, जो आपका फोर्थ लेवल है सी EU का, इसके अंदर आता है आपका सी एम, मतलब जो आपका कॉमन मार्केट है ना वो तो इसके अंदर सारे इंक्लूड होगा ही होगा, और साथ में जो आपका मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिसी होगी ना मेंबर कंट्री की, तो उन सबको वहाँ पे देखा जाएगा। और साथ में ये बात बोली जाती है कि जब भी आप, अ, अ, जो मेंबर्स कंट्री है जब भी वो ट्रेड करती है ना, तो जो उनके बीच में जो करेंसी यूज़ की जाएगी ना वो एक कॉमन करेंसी होनी चाहिए, मतलब सभी जो कंट्रीज़ है वो एक ही करेंसी का वहाँ पे यूज़ करें। तो जैसे कि अगर हमारा एग्जाम्पल आता है यूरोपियन यूनियन, जहाँ पे आपका सिर्फ यूरो का ही यूज़ किया जाता है। इसके बाद में आता है आपका पॉलिटिकल यूनियन। पॉलिटिकल यूनियन में आता है आपका represent the potential most advance from form of integration with a common government. अब इसके अंदर ये बहुत ही ज़्यादा आपका एडवांस्ड फॉर्म आता है इंटीग्रेशन का। ये इंटीग्रेशन का बिल्कुल एक हाई हाई लेवल होता है, जिसके अंदर ये बात बोली जाती है इनकी कॉमन गवर्नमेंट भी होनी चाहिए। तो ये आता है आपका पॉलिटिकल यूनियन में। अब ये आपका एग्जाम्पल है, ये आपका एक डायग्राम है। ये डायग्राम अगर आप पेपर में रिप्रेजेंट कर कर आते हो तो इसे बहुत ही ज़्यादा एक इफेक्टिव वे होता है ये। अब इसके अंदर आप किस तरीके से यहाँ पे रिप्रेजेंट करोगे, तो सबसे पहले हमने यहाँ पे बीच में दिखाया है यहाँ पे F T A, free trade agreement. अब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, इसके बाद में आता है आपका सी you custom union, फिर आता है आपको कॉमन मार्केट, कॉमन मार्केट के बाद में आता है आपका इकोनॉमिक यूनियन और लास्ट आता है आपका पॉलिटिकल यूनियन। इसके बाद में आप एरो डाल के यहाँ पे लिख सकते हैं कि ये सभी आपके लेवल ऑफ इंटीग्रेशन को यहाँ पे बताते हैं। तो ये फाइव जो इसके लेवल है यहाँ पे हमने इंटीग्रेशन के बता दिए। इसके बाद में आता है आपका EU, European Union. The European Union is a group of twenty seven country in Europe. अब ये जो आपका वर्ड है ना यूरोपियन यूनियन, EU जिसे हम बोल रहे हैं, तो ये आपका ग्रुप होता है ट्वेंटी सेवन कंट्रीज़ का।
जो कहाँ पे है? यूरोप के अंदर। These country came together. अब ये कंट्रीज़ क्या कर रही है? ये कंट्रीज़ साथ में आ रही है। ये 27 कंट्रीज़ जो है वो साथ में आ रही है, साथ में काम कर रही है, जिससे क्या हो सके, एक बेटर तरीके से काम कर सके, ईजियर तरीके से काम कर सके और जितने भी वहाँ पे लोग हैं उनके लिए वो सेफर तरीके से काम किया जा सके। They agree to work together and help each other. अब इन्होंने ये एग्रीमेंट इसलिए साइन किया है ताकि ये सभी कंट्री, ये सभी 27 कंट्री एक दूसरे कंट्री की यहाँ पे हेल्प कर सके। और ये जो आपका EU है ना, ये फाउंड हुआ था फर्स्ट ऑफ नवंबर 1993 के अंदर। इसके हेडक्वार्टर आते हैं आपके ब्रुसेल्स के अंदर, बेल्जियम। तो I hope आपको EU इतना समझ आया होगा, जिसके अंदर आपका बेसिकली ये आता है, इसके अंदर आपकी 27 कंट्रीज़ होती है। इनका एम होता है कि ये साथ में चीज़ों को कर सके, better, easier and safer for people. और इन्होंने साथ में एग्रीमेंट इसलिए ज्वाइन किया था जिससे ये एक दूसरे कंट्रीज़ की यहाँ पे हेल्प कर सके। ये जो आपका EU है, ये फाउंडेशन इसका आता है फर्स्ट ऑफ नवंबर 1993 के अंदर। हेडक्वार्टर इसके लोकेटेड है ब्रुसेल, बेल्जियम के अंदर। European Union, the United Kingdom withdraw from the EU on thirty first March 2020। अब इसके अंदर ये बात बोली जाती है जो आपका यूनाइटेड किंगडम है ना, उसने यूरोपियन यूनियन से यहाँ पे बाहर निकल चुका है thirty first of March twenty twenty के अंदर। The idea to make the European Union came after two big war happened in Europe, country in Europe, so that it is better to work together than fighting against each other. अब ये जो आपका आइडिया निकल कर आया था ना कि इस टाइप के एक मतलब मेंबर्स को, मेंबर कंट्री को साथ में जोड़ के काम करने का, तो ये आइडिया आपके दो जब बिग वर्ल्ड वॉर्स हुई थी उसके बाद में ये इस टाइप का आइडिया यहाँ पे देखने को मिला है। और जिसके अंदर इन लोगों ने ये सोचा कि साथ में काम करने से बेटर है, इससे अच्छा कि हम एक दूसरे से लड़ाई झगड़े कर रहे हैं। तो इस वजह से ये लोग साथ में जुड़े हैं और यहाँ पे काम करते हैं। अब इनका ऑब्जेक्टिव क्या आता है? Main objective is to promote peace and improve wellbeing of nation. अब मेन ऑब्जेक्टिव इनका आता है कि ये सबसे ज-, पहले तो प-, पूरी सभी कंट्री के अंदर शांति रख सके, पीस लेकर आ सके, इम्प्रूव कर सके वेलबींग, मतलब हर एक पर्सन का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को यहाँ पे अच्छा कर सके। To create and free and safe Europe with no internal borders. अब इसके अंदर ये बात बोली जाती है कि जिससे ये फ्रीली और सेफली यूरोप को बना सके और यहाँ पे कोई भी इंटरनल बॉर्डर्स नहीं होनी चाहिए, मतलब ऐसे इंटरनली कोई बाउंड्रीज नहीं होनी चाहिए between countries. To ensure smooth and efficient trade within a Europe. अब इसके अंदर ये बात बोली जाती है कि यूरोप के अंदर अगर आप कोई भी ट्रेड करते हो तो वो स्मूथली हो जाए, एफिशिएंटली हो जाए और इनके बीच में ज़्यादा कंपटीशन जो है वो ना देखने को मिले। इसके बाद में आता है पीस इन यूरोप। अब ये यूरोप के अंदर एक पीस को लेकर आना चाहते हैं, people have a good life. और लास्ट में ये बोला जाता है कि मतलब जो सभी वहाँ पे रहने वाले लोग हैं तो उनकी जो लाइफ है उसको ईजियर बनाने के लिए, लाइफ को अच्छा बनाने के लिए। Things are fair for all people and nobody is left out. अब इसके अंदर इनका ऑब्जेक्टिव आता है कि सभी जो चीज़ें हैं ना वो सभी के लिए सेम रखी जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि यहाँ पे पार्शलिटी देखी जा रही है, भेदभाव किया जा रहा है, कंपैरिजन किया जा रहा है। The languages and culture of all people are respected. सभी लोगों की जो लैंग्वेजेस है और जो भी वो कल्चर से बिलोंग करते हैं तो उन सभी को वहाँ पे रिस्पेक्ट किया जाता है, सभी के रिलीजन को वहाँ पे माना जाता है, कल्चर को माना जाता है, लैंग्वेज को बोला जाता है। There is a strong European economy and countries use the same coin to do business together. अब इसके अंदर बोला जा रहा है कि जिससे इनकी जो यूरोपियन इकोनॉमी है ना इसको स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए ये जो मेंबर कंट्रीज़ है ना ये क्या करती है, यहाँ पे सेम, सेम कॉइन का यहाँ पे यूज़ करती है, मतलब सेम करेंसी का। इनकी जो करेंसी है ना वो कॉमन है, कॉमन करेंसी का ये लोग यूज़ करते हैं, जिससे ये एक स्ट्रॉन्ग यहाँ पे अपने आप को रिप्रेजेंट कर पाए। इसके बाद में आपका सेकंड आता है NAFTA, जिसके अंदर आपकी फुल फॉर्म होती है इसकी North American Free Trade Agreement. ये आपका फाउंडेशन डे होता है इसका first of January 1994। It was a treaty between Canada, Mexico and the US. अब ये जो आपकी ट्रीटी है ना ये तीन कंट्रीज़ के बीच में है, कनाडा, मैक्सिको और यूएसए के बीच में। Eliminate most tariff between the countries. इनका एम ये है कि ये एलिमिनेट कर सके, मतलब ख़त्म कर सके कि ये जो ये तीन कंट्रीज़ है ना इनके बीच के जितने भी टैरिफ्स हैं ना, टैरिफ रेट्स हैं, उनको ख़त्म किया जा सके। It was replaced by the USA Mexico Canada agreement. अब ये जो आपका नाम है ना NAFTA, इस नाम को यहाँ पे बदल के अब नया इसका नाम रख दिया गया है। फर्स्ट ऑफ जुलाई 2020 के अंदर इसका ये चेंज किया गया था, अब से इसका नया नाम है U S M C A, जिसका मतलब है यहाँ पे यूएस मतलब यूनाइटेड स्टेट, एम का आ जाता है आपका मैक्सिको और सी ए का मतलब है Canada. The secretariat is located in separate national offices in Mexico City, Ottawa and Washington. अब जो इनके यहाँ पे नेशनल ऑफिसेस है ना वो तीनों ये जो कंट्रीज़ है ना इस इधर ही लोकेटेड है। इसके बाद में इनका ऑब्जेक्टिव आता है eliminate trade barrier and facilitate cross border movement. अब जो क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट होती है ना, मतलब एक कंट्री से जब दूसरी कंट्री के अंदर सामान लेके जाया जाता है तो उसको वो अच्छे तरीके से लेके आ, आया जा सके और जितने भी ट्रेड बैरियर्स होते हैं ना उनको बिल्कुल ख़त्म किया जा सके। टू प्रमोट फेयर कंपटीशन, यहाँ पे जो फेयर कंपटीशन एक देखने को मिले। To increase investment opportunity, investment की अपॉर्चुनिटी को यहाँ पे बढ़ाया जा सके। To provide adequate and effective protection to IPRs, जो आपके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स होते हैं उनके लिए भी यहाँ पे इफेक्टिव प्रोटेक्शन यहाँ पे दी जा सके। इसके बाद में आपका थर्ड आता है ASEAN, जिसके अंदर आपका इसका फाउंडेशन डे आता है आपका एट्थ ऑफ अगस्त 1967 और इसके हेडक्वार्टर आता है आपके बैंकॉक थाईलैंड के अंदर। इसके अंदर आता है आपका टेन मेंबर नेशंस आती है। फाउंडिंग फादर ऑफ ASEAN यहाँ पर आया जाता है Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand. और इसके बाद में जो इसके मेंबर्स और एड ऑन हुए थे तो उसके अंदर आता है आपका ब्रुनेई, ब्रुनेई, वियतनाम और पीडीआर और म्यांमार और कंबोडिया। तो ये आते हैं आपके ASEAN के कुछ मेंबर। इनका एम होता है, यहाँ पे एम और पर्पस के बारे में बात करें to accelerate the economic growth, social progress and cultural development in the region. तो इनका एम भी यहाँ पे यही है कि इकोनॉमिक ग्रोथ होनी चाहिए, मतलब सभी कंट्रीज़ के लिए एक इकोनॉमिक ग्रोथ होनी चाहिए, सोसाइटी का वेलफेयर होना चाहिए और कल्चर की डेवलपमेंट होनी चाहिए। To promote regional peace and stability through abiding respect for justice and the rule of law in the relationship among countries of the nation. अब इसके अंदर भी ये बात की जा रही है कि जितनी भी मेंबर कंट्रीज़ हैं उनके बीच में एक पीस को लेकर आया जा सके, एक अच्छा रिलेशन वहाँ पे मेंटेन करके रखा जा सके। To promote active collaboration and mutual assistance for matter of common interest. अगर कोई भी यहाँ पे मैटर है कॉमन इंटरेस्ट का तो वहाँ पे एक म्यूचुअल डिसीजन वहाँ पे लिया जा सके, चाहे वो इकोनॉमिक की फील्ड हो, सोशल हो, कल्चरल हो, टेक्निकल हो, साइंटिफिक हो, एडमिनिस्ट्रेटिव हो, तो इन सभी फील्ड के अंदर यहाँ पे एक म्यूचुअल सबका डिसीजन वहाँ पे होना चाहिए। To provide assistant to each other in the form of training and research facility in the educational, professional, technical and administrative. अगर किसी भी कंट्री को यहाँ पे ट्रेनिंग की ज़रूरत है, रिसर्च फील्ड के अंदर ज़रूरत है, तो वहाँ पे इन सभी चीज़ को यहाँ पे प्रोवाइड करवा के रखा जाए। इसके बाद में आता है आपका to collaborate more effectively for the greater utilization for their agriculture and industries, the expansion of their trade including the study of the problem of international commodity trade, the improvement of their transportation and communication facility and the raising of, uh, living standard. अब इसके अंदर ये बात बोली जा रही है कि इस-, इनका जो पर्पस होता है वो ये होता है कि ये एक तो सबसे पहले इफेक्ट बेटर यूटिलाइजेशन होना चाहिए रिसोर्सेज का, एग्रीकल्चर का या फिर इंडस्ट्रीज़ का बेटर यूटिलाइजेशन होना चाहिए। जो भी इनका ट्रेड है वो एक्सपेंड करना चाहिए, जो ट्रेड है वो और भी ज़्यादा बढ़ना चाहिए और भी कंट्रीज़ के अंदर इनका ट्रेड जो है वो फैलना चाहिए। अब जितनी भी कोई भी ऐसी प्रॉब्लम निकलती है इंटरनेशनल कमोडिटी ट्रेड से, तो उसको ये साथ में मिलकर डील कर सकें। ये लोग चाहते हैं कि इम्प्रूवमेंट लेकर आए, आ सके, ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन की यहाँ पे फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। और लास्ट आता है कि सभी जो कंट्रीज़ मेंबर नेशन है उन सभी के यहाँ पे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उनको बेटर करना, उनके स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को अच्छे से रेज करना। To promote South East Asian studies. अब इसके बाद में आता है आपका फंडामेंटल प्रिंसिपल। आपके इसके फंडामेंटल प्रिंसिपल्स के अंदर आता है mutual respect for the independence, sovereignty, equality, territorial integrity and national identity of all nation. अब इनका सबसे पहला प्रिंसिपल आता है कि ये सभी की, मतलब जितनी भी आपकी मेंबर कंट्री है ना, सभी की इंडिपेंडेंस को यहाँ पे रिस्पेक्ट दे, सवेनिटी को दे, इक्वालिटी होनी चाहिए और इंटीग्रिटी को देना चाहिए। नेशनल आइडेंटिटी जो होती है ना सभी कंट्री की, तो वहाँ पे सभी को एक रिस्पेक्ट देना है। The right of every state to lead its national existence free from external interference, subversion of coercion. अब इसके अंदर ये बात बोली जा रही है कि जो भी नेशनल एग्जिस्टेंस है ना, तो उससे फ्रीली वहाँ पे एक एक्सटर्नल जो है वो ट्रेड कर सके।
Non interference in the internal affair of one other. अब इसके अंदर बोला जा रहा है कि अगर कोई कंट्री है उसके बीच, कंट्री के बीच में ही कोई ऐसे स्टेट के बीच में अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि दूसरी कंट्री उसके ऊपर कुछ वहाँ पे स्टेटमेंट पास ऑन करे। मतलब किसी भी कंट्री को दूसरी कंट्री के जो इंटरनल अफेयर्स है, जो उनके अंदरूनी मामले हैं, उनके अंदर वहाँ पे इंटरफेरेंस नहीं करनी है। सेटलमेंट ऑफ डिफरेंस और डिस्प्यूट बाय पीसफुल मैनर। अगर किसी कंट्री की दूसरी कंट्री के साथ में अगर कोई भी कॉन्फ्लिक्ट्स है तो उसको एक पीसफुली मैनर के अंदर वहाँ पे सॉल्व किया जा सके। इसके बाद आता है आपका इफेक्टिव कोऑपरेशन। एक इफेक्टिव कोऑपरेशन कंट्रीज़ के बीच में होना चाहिए। इसके बाद में आता है आपका SAARC. SAARC की यहाँ पे फुल फॉर्म आती है आपकी South Asian Association for Regional Cooperation. इसके यहाँ पे आपके हेडक्वार्टर आता है काठमांडू नेपाल के अंदर, और यहाँ पे जो इसका फाउंडेशन डे था वो एट्थ ऑफ दिसंबर 1985 के अंदर आता है। SAARC के अंदर टोटल आपके एट मेंबर स्टेट्स आती है, जिसके अंदर आपका एग्जाम्पल आता है, इसके कंट्रीज़ का आता है अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान एंड श्रीलंका। इसके बाद में जो आपके प्रिंसिपल्स आते हैं SAARC के, इनका प्रिंसिपल्स ये बोलते हैं कि कॉरपोरेशन होना चाहिए, मतलब जो भी आपके मेंबर कंट्रीज़ है उनके अंदर एक कॉरपोरेशन होना चाहिए, बीच में कौन कोई कॉन्फ्लिक्ट्स नहीं होना चाहिए, सबको साथ में यहाँ पे एक दूसरे के डिसीजंस में यहाँ पे सबको साथ में लेके चलना है। रिस्पेक्ट फॉर द प्रिंसिपल, अब इसके जो सभी कंट्री के जो प्रिंसिपल्स है, जैसे कि सॉवरेनिटी हो गया, इक्वालिटी हो गया, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी हो गया, पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस हो गया, इंटरनल अफेयर्स हो गया, तो सभी के यहाँ पे जो इंटरनल मामले होते हैं उनमें यहाँ पे रिस्पेक्ट देनी है। किसी भी कंट्री को दूसरी कंट्री के यहाँ पे इंटरनल अफेयर्स में यहाँ पे इंटरफेरेंस नहीं करना है। Such cooperation shall not be substitute for a bilateral and multilateral cooperation but shall complement them. इसके बाद आएगा आपके ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव के अंदर आता है आपका सबसे पहला तो होता है कि जो भी आपकी मेंबर नेशन है उन सभी का यहाँ पे जितने भी उनके कंट्री के अंदर लोग रहते हैं उन सभी का वेलफेयर और साथ में जो उनकी लाइफ है उसको एक बढ़िया लाइफ बनाना, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को अच्छा करना। सेकंड पॉइंट आता है आपका जितनी भी आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ है, सोशल प्रोग्रेस है, कल्चरल डेवलपमेंट है, तो सभी कंट्रीज़ के यहाँ पे एक अच्छे तरीके से प्रोग्रेस करना, एक इकोनॉमिक ग्रोथ करना, एक अच्छे मैनर के अंदर उनका हेल्प करना। थर्ड आता है आपका to promote and strengthen collective self reliance among the country of South Asian, कि यहाँ पे जितनी भी हमारी कंट्रीज आ रही है साउथ एशियन के अंदर, तो इन सभी को यहाँ पे एक स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना, कलेक्टिव सेल्फ रिलायंसमेंट होना चाहिए। To contribute to mutual trust, understanding and appreciation of one another's problem. अगर किसी भी कंट्री के अंदर कोई प्रॉब्लम है तो दूसरी कंट्री को वहाँ पे उसकी हेल्प करने के लिए आगे बढ़ना है, उसको अप्रिसिएट करना है, अंडरस्टैंड करना है, म्यूचुअल ट्रस्ट होना चाहिए बिटवीन कंट्रीज। इसके बाद में आता है आपका to promote active collaboration and mutual existence in the economic, social, cultural, technical and scientific field. इन सभी फील्ड में उनका एक्टिव कोलैबोरेशन होना चाहिए।
यहाँ पे स्ट्रेंथन करना है कॉरपोरेशन सभी डेवलपिंग कंट्रीज़ का। To strengthen cooperation among themselves in international forum, कोई इंटरनेशनल फॉरम्स होती है तो वहाँ पर भी सभी के कॉमन इंटरेस्ट, वहाँ पे कॉमन मैटर्स को लेकर जाना है। To cooperate with international and regional organisation with similar aim and purpose. ये आता है आपके ऑब्जेक्टिव SAARC के। इसके बाद में आता है आपका ब्रिक्स। ब्रिक्स के अंदर आपके जो फाइव नेशन आते हैं वो आते हैं Brazil, Russia, India, China and South Africa. अब फर्स्टली अगर हम बात करें, जब इस ब्रिक्स को बनाया गया था तो सबसे पहले ये था ब्रिक, और बाद में यहाँ पे जो एस आपका वर्ड है साउथ अफ्रीका, वो बाद में यहाँ पे ऐड हुआ है। इनिशियली यहाँ पे फोर मेंबर कंट्रीज थी। इसको यहाँ पे जब फॉर्म किया गया था तो 2009 के अंदर किया गया था, और BRICS does not exist in form और organisation but it is an annual summit. अब ब्रिक्स जो होती है ना, इसके अंदर कोई, यहाँ पे कोई ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म नहीं होती, बट इसके अंदर एक एनुअल समिट किया जाता है, मतलब हर साल एक समिट रखा जाता है, और ये जो आपकी फाइव नेशन है इन कंट्रीज़ के बीच में। इसके बाद इसके ऑब्जेक्टिव्स आते हैं। The BRICS seeks to deepen border and intensify cooperation within the grouping and among the individual countries for more sustainable, equalitative and equitable and mutual beneficial development. मतलब सभी कंट्रीज़ का यहाँ पे सस्टेनेबल हो, इक्वालिटी हो, म्यूचुअल बेनिफिशियल यहाँ पे कंट्रीज़ का यहाँ पे डेवलपमेंट करना है। BRICS takes into consideration its member growth development. अब बात बोली जाती है कि यहाँ पे जो भी आपके ब्रिक्स नेशन है ना, तो उनकी एक ग्रोथ होनी चाहिए, एक इकोनॉमिक डेवलपमेंट होनी चाहिए, उनको पॉवर्टी से निकालना है, गरीबी से निकालना है। तो ये सभी इसका ऑब्जेक्टिव आता है आपके ब्रिक्स के। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की वीडियो में हमने यहाँ पे बात की है रीजनल इकोनॉमिक Integration के बारे में, साथ में हमने यहाँ पे लेवल ऑफ Integration को देखा है, और इसके बाद में हमने यहाँ पे EU, NAFTA, SAARC, ASEAN, BRICS, इन सभी के बारे में बात की है। इसके अंदर कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए मैं अलग से यहाँ पे वीडियो अपलोड करूँगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए हो तो आप सब्सक्राइब करें और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much for watching.